नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सबका हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Google Form कैसे बनाते हैं। अब देखिए, ये क्वेश्चन बार बार बच्चे मुझे कह रहे हैं कि मैम हमारा Ph.D चल रहा है, हमें डेटा को कलेक्शन करना है, तो डेटा कलेक्ट करने के लिए Google Form कैसे बनाया जाता है। बहुत सारे बच्चे Research Paper लिख रहे हैं, तो उनका भी बार बार एक ही क्वेश्चन आ रहा है कि मैम Research Paper मैं बना रही हूँ या बना रहा हूँ तो उसके लिए डेटा कलेक्ट करना पड़ता है, तो डेटा कलेक्ट के लिए Google Form कैसे बनाया जाता है। सो, यहाँ पर मैं आप लोगों को सिखाऊंगी कि Google Form आपको कैसे बनाना है, और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगी Google Form आप बना रहे हो, बनाने के बाद जब आपका डेटा कलेक्ट हो जाता है तो कहाँ से आपको उस डेटा को देखना है, कैसे उसका एनालाइज के लिए डेटा को आपको तैयार करना है। ओके, डेटा एनालिसिस मैं इस वीडियो में नहीं बता रही हूँ। डेटा एनालिसिस के लिए हम दूसरा वीडियो लाएंगे 15-20 दिन के बाद, वो आपका एक्सेल में कैसे बना सकते हो आप और SPSS software में कैसे बना सकते हो, उसके बारे में हम वहाँ पर बात करेंगे। लेकिन फ़िलहाल आज हम सिर्फ Google Form कैसे बनाया जाता है और डेटा कलेक्ट करने के बाद आप उसको कहाँ से चेक कर सकते हो, किस तरीके से डेटा एनालिसिस के लिए आपके जो रो डेटा है उसको आप कंप्लीट कर सकते हो, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। ओके, तो पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों को, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब चलते हैं Google Form कैसे बनाया जाता है उसके बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, Google Form लिखना है और वहाँ से आपको जाना है। तो पहले ही आपको देखो वेबसाइट दिख रही है W W dot Google dot com, उसी पे आपको दिख रहा है Google Form का ऑप्शन, तो वहीं पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपको दो ऑप्शन दिखने को मिलेंगे, try form for work and go to home form, sorry home नहीं, okay form, okay go to form जो है उस पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। अब देखो ये जो मैं Google Form बना रही हूँ मोबाइल में बना रही हूँ, आप चाहो तो लैपटॉप में भी बना सकते हो, कंप्यूटर में भी बना सकते हो और मोबाइल में भी बना सकते हो। मोबाइल में भी आप डेटा एनालिसिस के लिए डेटा को कंप्लीट तैयार कर सकते हो ओनली मोबाइल से। अगर आपके पास लैपटॉप नहीं है, कंप्यूटर नहीं है तो don't worry, tension मत लीजिए। ओके, चलिए फ़िलहाल हम आ जाते हैं वापस अपने Google Form पे। अब यहाँ पर आपको सबसे पहला अनटाइटल फॉर्म लिखा है, तो आपका जो भी टाइटल होगा उसको आपको यहाँ पर लिखना है। ओके, जस्ट एग्जांपल मैं यहाँ पर कुछ लिख देती हूँ। हम्म, क्या लिखूंगी, हाँ चलो, effect of working women on, okay चलो, effect of Working women effect of stress on working women. Okay, चलो हमने टाइटल ऐसे ही बना लिया है। ओके, आपका जो भी टाइटल रहता है उस अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर फॉर्म का फॉर्म का टाइटल देना है। ओके, मैंने जस्ट एग्जांपल दे दिया है अभी। Effect of stress on working women, working women पर स्ट्रेस का क्या इफेक्ट होता है, ये मैंने टाइटल लगा लिया है। ओके, तो यहाँ पर जैसे ही मैं टाइटल कंप्लीट होता है तो नीचे की ओर यहाँ पर आपके कीबोर्ड के अंदर नीचे देखिए यहाँ पर आपको ब्लू कलर का बॉक्स दिख रहा है, वहाँ पर एरो दिख रहा है, वहीं पर आप क्लिक कर देना ताकि नीचे की ओर भी आपका टाइटल पेस्ट हो जाए। ओके, अब आते हैं फॉर्म डिस्क्रिप्शन। तो फॉर्म डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको क्या लिखना है, जिसे आपको लिखना है, जस्ट एग्जांपल मैं बता रही हूँ कि अगर मैं Google Form बना रही हूँ तो मैं लिखूँगी कि नमस्ते, मेरा नाम Aarti prajapati है, मैं भक्त कवि नरसिंह मेहता यूनिवर्सिटी में डॉक्टर भावना मैम ठुमर के अंडर में साइकोलॉजी सब्जेक्ट से Ph.D कर रही हूँ और मेरा topic effect of stress on working women है। अ, मैं जानना चाहती हूँ कि वर्किंग वुमेन पर स्ट्रेस का क्या इफ़ेक्ट होता है। तो अगर आप वर्किंग वुमेन हैं तो प्लीज़ मेरा ये फॉर्म फिल करके दीजिए। अ, आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है वो गोपनीय रखी जाएगी। ये बात आपको अवश्य लिखनी है। जो लास्ट लाइन में मैं बोली ना, वो आपको बोलनी मतलब <laughs> बोलनी लिखनी है। ओके, इसके अंदर डिस्क्रिप्शन के अंदर लिखनी है कि आ, मैं आप लोगों को विश्वास दिलाती हूँ कि आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है उसको गोपनीय रखी जाएगी। Is this clear? यहाँ तक आपको करना है। डिस्क्रिप्शन लिखने के बाद आप अगर चाहते हो कि जो भी आपका सैंपल साइज़ है, जिन लोगों से आपको डेटा कलेक्ट करना है उनकी ईमेल आईडी आपको चाहिए तो आप ईमेल आईडी यहाँ पर कंपलसरी करिएगा, अदरवाइज़ आप उसको चेंज भी कर सकते हो। ओके, कैसे चेंज करना है मैं बाद में आपको Google Form बन जाए उसके बाद बताती हूँ उसके बारे में, because हम सेटिंग के बारे में जब बात करेंगे वहीं पर मैं आप लोगों को बता दूँगी। ओके, अब आ जाते हैं हमारा ये जो पहला सेक्शन है। अब आपके क्वेश्चन आपको स्टार्ट कर देने हैं। यहाँ पर देखिए अनटाइटल क्वेश्चन। अब देखो सबसे पहले आप बेसिक इन्फॉर्मेशन लेंगे, है ना, जो भी आपका सैंपल है, जैसे कि उसका नाम है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम नेम लिख देते हैं। ओके, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ नेम। ये पहला क्वेश्चन बन के आ गया भाई, नेम हो गया यहाँ पर। अब देखो नेम जो होगा उसमें तो आप कोई आप, मतलब मल्टीपल चॉइस जैसे क्वेश्चन डालेंगे नहीं, है ना। नेम तो शॉर्ट में ही लिखा जाता है, तो यहाँ पर देखो ऑटोमेटिकली लिख कर आ गया शॉर्ट आंसर, है ना। अगर आप देखो यहाँ पर आपको ऑप्शन बहुत सारे मिल जाएंगे, short answer, paragraph, multiple choice. Okay, इन तीन का ही हमें यूज़ करना होता है। बेसिक आपका जो Google Form आप बनाते हो रिसर्च के लिए, Ph.D के लिए, तो उसके अंदर शॉर्ट आंसर के अंदर जैसे आपका नाम शॉर्ट में आ गया। ओके, पैराग्राफ के अंदर क्या होता है कि आप जब क्वालिटेटिव डेटा कलेक्ट कर रहे हैं तो आप ये चाहते हैं कि भाई आपको कैसा फील हो रहा है, आप क्या क्या करना चाहते हैं, कैसा ट्रेंड रहता है, कुछ भी आपको जो डिटेल्स में इंफॉर्मेशन चाहिए, मतलब आप चाहते हो कि सामने वाला पर्सन है वो बहुत ही डिटेल्स में आंसर दे और हम उनको कोई भी चॉइस मत ना दे, ऑप्शन ना दे, ओके, वो अपने हिसाब से सारा कुछ लिखे, तो फिर पैराग्राफ आपको करना है, ओके। और आप चाहते हो कि आप उनको ऑप्शन देना चाहते हो कि भाई आप इस चीज़ के लिए आपको कैसा फील हो रहा है, सेटिस्फाइड है, अनसेटिस्फाइड अनसेटिस्फाइड है, ओके, इस तरीके से न्यूट्रल है, तो इस तरीके से आपको जो भी ऑप्शन देने हैं आप ऑप्शन के हिसाब से देना चाहो तो फिर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को आपको मल्टीपल चॉइस आंसर को चूज़ करना है। Is clear? यहाँ पर तो अभी फ़िलहाल हमने नेम लिखा है तो नेम के अंदर तो शॉर्ट आंसर आएगा। अब आप बोलोगे मैम अब आगे क्या करना है, तो देखिए अभी हम यहाँ पर ही रुके हैं ना, अब आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ जो थ्री डॉट दिख रहे हैं ना वहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखिए नीचे की ओर देखिए, नीचे आपको सबसे नीचे आप देख रहे हो प्लस वाला साइन है राउंड के अंदर, तो उस पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो दूसरे क्वेश्चन के लिए आपको ऑप्शन खुल जाएगा, ओके। अब मैं यहाँ पर जानना चाहती हूँ कि उनका जेंडर क्या है, ओके। अब जेंडर के अंदर देखो आप उनको शॉर्ट क्वेश्चन में डालो, उससे बेटर आप उनको ऑप्शन दे दो। तो मैं यहाँ पर देखो ऑटोमेटिकली मैंने जेंडर लिखा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर बॉक्स बन के आ गया मल्टीपल चॉइस। तो Google Form ऑटोमेटिकली आपको सपोर्ट करेगा कि आपने जो क्वेश्चन पूछा है उसके अकॉर्डिंग आप किस तरह के आ, मतलब के आंसर चाहते हो, कि वो ऑटोमेटिकली समझ ही रहा है। देखो पहले मैंने नेम लिखा तो ऑटोमेटिकली लिख कर आ गया शॉर्ट आंसर, अभी मैंने जेंडर लिखा तो ऑटोमेटिकली लिख कर आ गया मल्टीपल चॉइस, ओके। तो अब मुझे मल्टीपल चॉइस में मैं क्या करूँगी, जेंडर के अंदर मैं दे दूँगी मेल। वैसे होता है मेल फीमेल ही होता है, अगर आप रिसर्च करते तो मेल फीमेल ही होता है। अगर आप चाहते हो कि आप ट्रांसजेंडर को भी ट्रांसजेंडर को भी आप क्या करना चाहते हो, ऐड करना चाहते हो तो ट्रांसजेंडर भी लिख सकते हो, अदरवाइज आप दो ही ऑप्शन रख सकते हो, ओके। ये बन गया आपका दूसरा क्वेश्चन जेंडर वाला। अ, उसके बाद ओके चलो कोई बात नहीं, कभी ऐसा भी होगा आपको कि क्या है आप क्वेश्चन बना रहे हैं तो ऊपर नीचे भी चला जाएगा। ये वाला देखो यहाँ से मुझे यहाँ ऊपर लाना है तो मैं यहाँ से ऐसे खिसकाऊंगी तो ये ऊपर भी आ जाएगा, तो घबराना नहीं। अगर बनाते बनाते मान लीजिए पहले आपने नाम डा, नेम डाला था और वो जेंडर ऊपर चला गया, नेम नीचे आ गया, तो घबराना नहीं है, ओके। अब हम जेंडर पर ऐसे क्लिक करेंगे, फिर उसके बाद आपको ऑप्शन नीचे मिलेंगे। देखो ऑप्शन आ गया राउंड में आपका प्लस वाला, तो उसी पर आप क्लिक करिए। अब यहाँ पर मैंने क्लिक कर दिया। अब मैं चाहती हूँ कि उनका एरिया कौन सा है, वो कहाँ से कौन से एरिया से बिलोंग करते हैं। देखो मल्टीपल चॉइस बन के आ गया है ना। एरिया में मैं लिख देती हूँ अर्बन, ओके, उसके बाद मैं लिख देती हूँ रूरल, रूरल बोला जाता है ना, या रूरल <laughs> जो भी है, चलो कोई बात नहीं। आ, फिर उसके बाद आ जाते हैं अगेन, अब क्वेश्चन यहाँ से फिर से। अब देखो यहाँ पर मैंने एरिया ले लिया, जेंडर ले लिया, ओके। अभी भी आप एज डालना चाहते हो तो आप एज भी डाल सकते हो, ओके। देखो अब एज के अंदर शॉर्ट आंसर लिख कर आ गया, because सबकी एज सेम नहीं होगी, है ना। तो यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा एज, मान लीजिए कोई ट्वेंटी ईयर्स का होगा, कोई ट्वेंटी वन ईयर्स का होगा, कोई ट्वेंटी टू ईयर्स का होगा, तो इस तरीके से शॉर्ट आंसर में भी आप आंसर ले सकते हो। अदरवाइज आपने फिक्स कर दिया है, आपने कंट्रोल कर दिया है एज को, तो फिर आप क्या करोगे, वहाँ पर आप मल्टीपल चॉइस डाल दो, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर देखिए मल्टीपल चॉइस का ऑप्शन आ गया। अब मैं यहाँ पर ये चाहती हूँ कि बीस से पच्चीस साल वाले, ओके, यहाँ पर ओके, यहाँ पर मैं डालती हूँ बीस to twenty five years, okay. फिर मैं यहाँ पर डालती हूँ twenty five years above to thirty years, okay. मैं तीसरा ऑप्शन भी डालना चाहती हूँ, तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ thirty years above to thirty five years. बस मैं यहाँ तक डालना चाहती हूँ तो मैंने ये डाल दिया भाई, ओके। अब यहाँ पर आ जाइए वापस। अब देखो ऊपर नीचे हो रहा है तो दिक्कत नहीं है, because ये देखो मैं उसको डेस्कटॉप साइड कर देती हूँ ताकि आपको समझ आए। यहाँ पर देखिए अभी नहीं होगा, ये वो गॉड ये चला गया, रुकिए मैं इसको दोबारा से ऑन कर देती हूँ, ओके। सो don't worry, आ गया। अब देखो मैं यहाँ पर इसको ना थोड़ा सा नीचे लाना चाहती हूँ, तो मैं यहाँ पर नीचे ला दूंगी, एज आ गई नीचे, ओके। अब देखो अब करना क्या है आपको, अब आप चाहते हो कि बस आपको ये यही इन जो उनकी पर्सनल इंफॉर्मेशन चाहिए थी बस इतनी ही चाहिए। आप चाहो तो जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए वो सारी पहले डाल दीजिए। ये पहला सेक्शन हो गया। अब आप उसको दूसरे सेक्शन में क्वेश्चन आयर स्टार्ट करना चाहते हैं तो दूसरे क्वेश्चन दूसरे सेक्शन से भी कर सकते हो। अदरवाइज़ आप ये चाहते हो कि जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है उसके साथ साथ ही आपका क्वेश्चन आयर स्टार्ट हो जाए तो भी चलेगा। अगर मैं तो ये मानती हूँ कि आप दूसरे सेक्शन में डाल दीजिए ताकि पहले उनकी इन्फॉर्मेशन फिल कर दें, उसके बाद ही क्वेश्चन आयर क्या होगा आपका ऑन होगा, ओके। तो मैं यहाँ पर देखो दूसरा मुझे सेक्शन लेना है तो मैं क्या करूँगी, तो यहाँ पर देखो जो आपको नीचे की ओर हॉरिजॉन्टल में दिख रहा था ना जो ऑप्शन आपको अभी हमने डेस्कटॉप साइड किया उससे पहले, तो अब यहाँ पर देखो आपको वर्टिकल में दिख रहा है, है ना। तो यहाँ पर नीचे की ओर देखो सबसे लास्ट में दो मतलब दो बॉक्स जैसे दिख रहे हैं ना तो लास्ट वाला ऑप्शन है उसको आपको क्लिक करना है। जैसे आपने क्लिक किया तो यहाँ पर दूसरा सेक्शन स्टार्ट हो गया। अब ये दूसरे सेक्शन में आपको याद रखना है, देखो यहाँ पर लिखा है after section one continue to next section, मतलब कि फर्स्ट सेक्शन के बाद आपका जो नेक्स्ट सेक्शन होगा ना वो कंटिन्यू हो जाएगा। ओके, तो आपको यही ऑप्शन को चूज करना है। ओके, उसके बाद अब देखो मैंने दूसरा यहाँ पर अनटाइटल सेक्शन है तो मैं सेक्शन का नाम दे दूंगी, जैसे कि स्ट्रेस क्वेश्चनायर। मेरी क्वेश्चन आया स्ट्रेस की है तो मैं लिख देती हूँ स्ट्रेस क्वेश्चनायर। ओके, बस। अब आपको डिस्क्रिप्शन लिखना है तो लिख सकते हो, अदरवाइज आपको क्या करना है, क्वेश्चन पे चले जाना। अब क्वेश्चन के लिए आपको क्या कर, देखो डिस्क्रिप्शन यहाँ पर आप ये लिख सकते हो कि जो भी आपकी क्वेश्चन आया है उससे रिलेटेड आपको जो भी इन्फॉर्मेशन देनी है वो आप डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हो कि आपके पास पांच विकल्प हो गए, उनमें से आप किसी एक विकल्प को चूज़ करिएगा। ओके, और ये जो, जो डेटा है वो एक्यूरेट डेटा मिले इसलिए आप जो भी आपको फील होता है वैसा ही आप इनको, इनमें आंसर करिए। जो भी कुछ भी लिखना है तो लिख सकते हो डिस्क्रिप्शन के अंदर। ओके, अब हम क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो क्वेश्चन के लिए मैंने आपको बताया प्लस वाला आपको करना है। मैं यहाँ पर क्वेश्चन लिख रही हूँ कि जॉब के दौरान आपके बॉस आपको कभी ज़्यादा काम दे देते हैं तो आपको कैसा महसूस होता है। मैंने जस्ट एग्जांपल है, ओके, मैंने ऐसे ही क्वेश्चन डाला है, आप अपने क्वेश्चन के हिसाब से क्वेश्चन को डालना। अब देखो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बन के आ गया। मैं यहाँ पर ऑप्शन दे रही हूँ, मैं यहाँ पर आ, मैं यहाँ पर ये दे रही हूँ कि वेरी नाइस, ओके, उसके बाद मैं लिखती हूँ नाइस, जस्ट एग्जाम्पल है। तो फिर यहाँ पर क्वेश्चन आयर में मतलब आप भूल मत निकालना, सिर्फ देखिए कि क्वेश्चन कैसे बनते हैं। ओके, न्यूट्रल, उसके बाद मैं लिखना चाहूँगी बे, बेड, और उसके बाद लास्ट ऑप्शन में दे रही हूँ वेरी बैड। अब देखो आपके ना आ, जो भी ऑप्शन है, कितने ऑप्शन है उसी हिसाब से आपको ऑप्शन को लिखना है। अब देखो थोड़ा सा ये ऊपर चला गया है, मैं इसको थोड़ा सा नीचे ला देती हूँ आपके दूसरे सेक्शन में, या ओके आ गए आप। तो ये थोड़ा सा मोबाइल में बना रहे हैं ना, लैपटॉप में ऐसा नहीं होगा। मोबाइल में क्या है कि हम थोड़ा सा ऊपर करने जाते तो ऊपर चला जाता है। ओके, यहाँ पर अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पर अगर मान लीजिए कि हाँ आप डिस्क्रिप्शन में ये भी बता सकते हैं कि वेरी नाइस का मतलब फाइव पॉइंट है या जो भी आप, अब देखो स्ट्रेस है, ओके, तो आपको भी पता है कि जब कोई काम दे देता है तो हमें अच्छा फील नहीं होता है, है ना। तो अच्छा फील नहीं होता है तो हम उनको पाँच स्कोर दे देंगे, हाई स्कोर, मतलब मतलब स्ट्रेस चेक कर रहे हैं ना, तो नेगेटिविटी हमें चेक करनी है कि भाई कितना स्ट्रेस है। स्ट्रेस एक प्रकार की क्या है, नेगेटिविटी है, तो हमें उसको मेज़र करना है, तो उसका हाई स्कोर हमें चाहिए, है ना। तो हम क्या करेंगे, इसको रिवर्स में मैंने डाल, जो आपके क्वेश्चन आए कि अकॉर्डिंग आपको पॉइंट देने, ओके। मैं जस्ट यहाँ पर आपको समझा रही हूँ कि किस तरीके से आपको, तो मैं यहाँ पर ना डिस्क्रिप्शन में ही लिख दूंगी कि भाई इसका मीनिंग क्या होगा। वेरी नाइस का मतलब मैंने, मतलब मान लो कि मैंने बता दिया कि वन, वन पॉइंट होगा। फिर मैं लिख रही हूँ कि नाइस का मतलब होगा कि दो पॉइंट, ओके। उसके बाद मैं लिख रही हूँ न्यूट्रल, न्यूट्रल का मतलब होगा आपका थ्री मार्क्स, ओके। आप थ्री मार्क्स देंगे न्यूट्रल वाले को, और बेड वाले को आप देंगे चार मार्क्स, और आप वेरी बेड वाले को दे देंगे, वेरी बेड वाले को क्या देंगे, फाइव मार्क्स दे देंगे। ये पॉइंट आपने यहाँ पर क्लियर कर दिया है, ओके, ताकि आपको भी इजी पड़ जाए। अब देखो यहाँ पर आपने ये क्वेश्चन डाल दिया, अब उसके बाद दूसरा क्वेश्चन डालना है, तो फिर आपको क्या करना है, यहाँ पर इसको सिलेक्ट करना है। अब देखो मैं यहाँ पर आपको एक और भी बात बताना चाहूँगी कि अगर मान लीजिए कि आपको ना ये क्वेश्चन में इसको डिलीट करती हूँ, इस क्वेश्चन को रखती हूँ। अब आप ना बार बार ये नाइस, वेरी नाइस और जो भी आपका न्यूट्रल है, ये सारी चीज़ें अगर आप डालते जाओगे तो कितना टाइम लगेगा, है ना। तो क्यों ना हम शॉर्ट ट्रिक को यूज़ करें, है ना, क्यों ना हम शॉर्ट ट्रिक को यूज़ करें। तो कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, है ना। तो यहाँ पर हमें करना है दोस्तों कि आपको यहाँ पर नीचे की ओर देखो डिलीट का ऑप्शन, डस्टबिन जैसा एक ऑप्शन दिख रहा है, वहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक बॉक्स दिख रहा है और उसके नीचे एक लाइन दिख रही है, मतलब ये कॉपी पेस्ट का ऑप्शन है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, उस पर टिक करना है। अब देखो जैसे मैं इस पर टिक कर रही हूँ तो क्या होता है, यहाँ पर क्वेश्चन दोबारा से कॉपी पेस्ट होके आ गया। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, ये जो आपको एक ही क्वेश्चन दो बार थोड़ी ना चाहिए, आपको दूसरा क्वेश्चन लिखना है। तो यहाँ से ये क्वेश्चन को हटा लीजिए, ऊपर वैसे भी आपका क्वेश्चन है, आपने कॉपी पेस्ट किया है, ओके, बस ये काम आप कर लीजिए, ये फार्मूला आपने बना लिया। अब आपको क्या करना है, जितने भी मान लीजिए कि आपके फॉर्म के अंदर जस्ट एग्जांपल पाँच क्वेश्चन है, वैसे होते बहुत ज़्यादा है, लेकिन आपका काम इजी हो जाए इसलिए मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ। जैसे जस्ट एग्जांपल पाँच क्वेश्चन लेंगे ताकि वीडियो लंबा ना चला जाए। तो यहाँ पर देखिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर कॉपी कॉपी करते जाएंगे, उस पर ही क्लिक ही करना है, कुछ नहीं करना है। यहाँ पर क्लिक करते जाइए, कॉपी पेस्ट का ऑप्शन है वहाँ पर। और यहाँ पर देखिए मैंने पाँच क्वेश्चन का कंप्लीट कर दिया। अब मैं पाँचों में क्वेश्चन डाल दूँगी, है ना। यहाँ पर एक, दो, तीन और ये चार और पांच क्वेश्चन आपके बन गए। अब आपको कुछ नहीं करना, देखो ये फॉर्म तो बन गया आपका, मतलब ऑप्शन वाला। अब आपको क्वेश्चन ही डालने हैं, बस क्वेश्चन डालते जाओ। जैसे मैं यहाँ पर लिखती हूँ कि अगर आपका मूड खराब हो तब आप अपने दोस्तों के साथ कैसा बिहेवियर करते हो, कैसा व्यवहार करते हो? ओके, ये क्वेश्चन डाल दिया। चलो अब मैं ये आपको क्वेश्चन नंबर डालने की ज़रूरत नहीं है, एक बात याद रखना, क्वेश्चन नंबर आपको डालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आपके आपके क्वेश्चन आर के अंदर जिस तरीके जिस सीक्वेंस में क्वेश्चन है उसी क्वेश्चन में इसी सीक्वेंस में क्वेश्चन डाल दीजिए, बाकी कुछ करने क्वेश्चन नंबर डालने की ज़रूरत नहीं। अगर डालना चाहते हो तो डाल सकते हो। ओके, अब देखो यहाँ पर मैं तीसरा क्वेश्चन ये लिखती हूँ कि जिस दिन आपका बॉस आपको छुट्टी की ज़रूरत पड़ने पर छुट्टी नहीं देते हैं तो कैसा महसूस होता है? ओके, ये क्वेश्चन डाल दिया तीसरा। अब चौथे क्वेश्चन पे आ जाते हैं। आपको अपनी ऑफिस में काम करने करने का, आपको अपने ऑफिस में काम करने का अनुभव कैसा रहता है? अनुभव कैसा रहता है? ओके, ये मैंने देखो ये ऐसे ही मैं क्वेश्चन डाल रही हूँ। ओके, यहाँ पर कोई क्वेश्चन आया, कुछ प्रश्नावली का क्वेश्चन नहीं डाल रही हूँ, ऐसे मेरे मन में जो भी आते हैं वो क्वेश्चन डाल रही हूँ। ओके, अब मैं यहाँ पर लिखती हूँ कि आपके बॉस जब आपके काम की तारीफ़ करते हैं तब आपको कैसा महसूस होता है? ओके, ये मैंने डाल दिए पांच क्वेश्चन। ओके, अब देखिए करना क्या है, पांच क्वेश्चन मैंने डाल दिए, अब कंप्लीट आपका जो फॉर्म है वो बन गया, because मुझे पांच ही क्वेश्चन डालने हैं अभी जस्ट एग्जांपल के तौर पे। ओके, ताकि वीडियो लंबा लंबा ना हो जाए। अब देखो यहाँ पर रिक्वायर्ड का एक ऑप्शन है, हर एक क्वेश्चन में आएगा। ये रिक्वायर्ड का ऑप्शन जो है वो आपको करके ही रखना है, because ये रिक्वायर्ड ये बता रहा है कि आपको कंपलसरी उस क्वेश्चन का आंसर देना ही देना होगा। जब आप कोई फॉर्म बनाते हो, आप जिनको भी फॉर्म बेचना चाहते हैं तो उनको एक भी वो एक भी क्वेश्चन मिस नहीं करेगा, उनको हर एक क्वेश्चन का आंसर कंपलसरी देना है। ये रिक्वायर्ड का ऑप्शन बताता है, ओके। अगर आपने रिक्वायर्ड नहीं किया है तो समझ लीजिए कि आपकी फॉर्म में गलतियाँ आएगी आएगी आएगी, ओके। फिर आप डेटा को एनालाइज करने के लिए आप डेटा को कंप्लीट नहीं कर पाओगे, आपको प्रॉपरली एक्यूरेट डेटा नहीं मिल पाएगा, ओके। तो ये रिक्वायर्ड वाला जो है वो आपको करके ही रखना है, ओके। एक बार सेटिंग कर लोगे ना Google Form बनाने, पहली बार Google Form बना रहे हो उसमें सेटिंग कर लोगे तो फिर बार बार चाहे जितनी भी बार आप मर्जी Google Form बना लो, सेटिंग खिसकेगा नहीं। यहाँ पर मेरा सेटिंग कंप्लीट है इसलिए ये खिसक नहीं रहा, ओके। जब पहली बार बनाते हो तो यहाँ पर देख लीजिए इस तरीके से आपको सेटिंग रखना है, ओके। चलिए अब तो ये तो हो गया आपका Google Form. अब आपको मान लीजिए कि आपको इसको कलर करना है अलग से, ओके। तो अगर हाँ, अगर आपका दूसरा वेरिएबल है, आप चाहते हो कि दूसरे वेरिएबल के भी क्वेश्चन आपको डालने हैं, तो फिर सेक्शन चेंज कर देना। जैसे यहाँ पर हमने सेक्शन टू लगाया है ना, वैसे ही यहाँ पर आएँगे, लास्ट क्वेश्चन पे आएँगे तो आपको साइड में दिखेगा भी, ओके। ये देखिए साइड में आपको दिख रहा है ना, वहाँ से आप क्या कर सकते हो, वहाँ से यहाँ पर लास्ट वाला ऑप्शन है उस पर क्लिक करके तीसरा सेक्शन भी बना सकते हो। अभी हम तीसरा सेक्शन नहीं बना रहे, हमने आपको सेक्शन बनाना सिखा दिया है, इसलिए अब तीसरे सेक्शन की ज़रूरत नहीं है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, देखिए यहाँ पर एक पेंट का मतलब एक कलर कलर डिश होती है ना, वैसा साइन दिख रहा है आपको, है ना, तो उस पर क्लिक करना है। अगर आप इसको कलर करना चाहते, चेंज कलर करना चाहते तो यहाँ पर कर सकते हो। देखो मैंने ये कलर चेंज कर दिया, ओके, ये कलर भी चेंज हो गया है। चलो उसके बाद यहाँ पर देखिए कि अगर आप चाहते कि आपका जो फॉर्म है वो कैसा दिख रहा है, तो देखिए इस तरीके से आपका फॉर्म दिखेगा। यहाँ पर देखो पहले बेसिक इन्फॉर्मेशन है, अगर मैं इसको फिल करूँगी तभी मैं नेक्स्ट पर जा जा पाऊँगी, ओके, अदरवाइज मैं नेक्स्ट पे नहीं जा पाऊँगी। तो यहाँ पर क्लियर है। चलिए अभी इसको हम क्या करते हैं, ऑफ कर देते हैं, आ जाते हैं वापिस। रिस्पॉन्स के अंदर आपको क्या दिखेगा कि जो भी रिस्पॉन्स जितने भी लोग देंगे वो आपको यहाँ पर पूरा दिखेगा, और वो भी आपको जो पाई चार्ट होते हैं वो पाई चार्ट के हिसाब से बार चार्ट, सारे चार्ट भी यहाँ पर आपको दिखेंगे, ओके। ग्राफ के बेस में भी दिखेंगे, क्वेश्चन के आंसर कितने परसेंटेज किसने दिए है वो ग्राफ के बेसिस पे दिखेंगे, पाई चार्ट के pie chart, bar bar chart इसके हिसाब से दिखेंगे, ओके। अब यहाँ पर एक ऑप्शन है लिंक टू सीट, उस पर आपको क्लिक करेंगे तो जब भी कोई फॉर्म फिल करेगा तो उसके जो डेटा है वो यहाँ पर शो होंगे। मैं आपको बताऊंगी मेरे पास जो मेरा जो मतलब कि मैंने रिसर्च बहुत सारे रिसर्च किए Google Form से डेटा कलेक्ट करके, तो वो फॉर्म मैं आपको अभी ऑन करके दिखाऊँगी, वहाँ पर से मैं आपको सिखाऊँगी कि कैसे आपको एक्सेल शीट में डेटा को चेक करना है। ओके, अभी फ़िलहाल हमने ये न्यू बनाया है तो अभी हमारे पास एक भी रिस्पॉन्स नहीं है। ओके, यहाँ पर सेटिंग पे आ जाते हैं। सेटिंग में ध्यान रखना है आप लोगों को। देखो पहले मेक this a quiz, तो यहाँ पर आपको ऑफ ही रखना है, इसको आगे नहीं करना है। ये आप साइन देख लीजिए, ओके, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इसका। फिर रिस्पॉन्स वाला ऑप्शन है उस पर जाइए, तो यहाँ पर देखो रिस्पॉन्डर इनपुट, आपको रिस्पॉन्स यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो do not collect verified, okay, तो आपको यहाँ पर ये ईमेल एड्रेस वाला है। ओके, तो अगर आपको ईमेल एड्रेस मैंने बताया कि ईमेल एड्रेस आपको नहीं चाहिए तो do not collect कर दीजिए। Is is clear? तो यहाँ पर आपका ऑफ भी आ जाएगा। अगर आप यस करते हो और आप चाहते हो कि जिन जिन्होंने Google Form फिल किया है उनको भी ये Google Form मतलब मेल में जाए तो उनका भरा हुआ फॉर्म है वो मेल में भी जाएगा। ओके, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है। अगर आपको ईमेल आईडी किसी के पास हो सकती है नहीं हो सकती है तो कंपलसरी ना रखे तो अच्छी बात है। ओके, अदरवाइज आप रखना चाहते तो रख सकते हो। ओके, तो उसके बाद अलाउ रिस्पॉन्स एडिटिंग, तो आप एडिटिंग का ऑप्शन बिल्कुल भी मत करें, कहीं क्योंकि देखो बार बार एडिटिंग करेंगे तो आपकी जो मतलब आपको जो रिस्पॉन्स मिला ना उसमें मतलब बायस आ जाएगा। ओके, तो ऐसा जब तक पॉसिबल हो तब तक एडिटिंग का ऑप्शन ही मत दीजिए। एक बार फॉर्म फिल किया, ध्यान से फॉर्म फिल किया है, ओके ओके। अगर आप एडिटिंग का ऑप्शन डालना चाहते हैं तो आपको ये क्या करना है, ऑन कर देना है, बस कुछ नहीं करना है। जो भी रिस्पॉन्स रिस्पॉन्स रिस्पॉन्सिव होंगे वो क्या करेंगे, एडिट करके उनका आंसर भी चेंज कर सकते हैं। अगर आप इसको ऑफ रखते हैं तो फिर आप वो जो भी रिस्पॉन्सिव है वो उसमें चेंज नहीं कर सकेंगे। उसके बाद लिमिट कितनी रखनी है, वन रिस्पॉन्स की रखनी है या फिर वन से ज़्यादा रखनी है। अब देखो आप चाहते हैं कि आपका आपके सैंपल के अंदर एक ही पर्सन है वो एक ही फॉर्म भरे अपनी ईमेल आईडी से, तो फिर आप उसको क्या करेंगे, यहाँ पर वन कर देंगे, मतलब कि एक ही पर्सन इसको फिल कर सकेंगे। अगर आप चाहते हो कि आपका जो मान लीजिए किसी के पास ईमेल आईडी नहीं होगी, Google Form को ऑन करने के लिए ईमेल आईडी की कंपलसरी ज़रूरत पड़ती है, एक बार लॉगिन होना पड़ता है ईमेल आईडी से, ओके, फिर बार बार तो नहीं होना पड़ता, लेकिन एक बार तो होना ही पड़ता है। तो अगर मान लीजिए कोई पहले ही बार Google Form फिल कर रहा है तो उनको ईमेल आईडी के लिए चेकिंग के लिए पूछेगा, पासवर्ड वगैरह मांगेगा, ओके, और फिर बाद में चाहे कितने भी हज़ारों Google Form फिल कर दे, लेकिन फिर नहीं, फिर तो डायरेक्टली फॉर्म खुल जाएगा। तो अगर मान लीजिए कोई पहली बार भर रहा है तो उसको ईमेल आईडी की ज़रूरत पड़ेगी, ओके, और वो बार बार, अब मान लीजिए वन रिस्पॉन्स है तो एक ही बार रिस्पॉन्स कर पाएगा। अगर मान लीजिए किसी के पास ईमेल आईडी नहीं है तो, और उसको आपके मान लीजिए आपके दोस्त, आपने आपके दोस्त को भेज दिया, ओके, आपके दोस्त ने तो फॉर्म फिल कर दिया, उसके पास ईमेल आईडी लॉगिन थी तो उसने भर दिया, लेकिन मान लीजिए कि दूसरे आपके दोस्त के भी दोस्त है उसके पास ईमेल आईडी वगैरह यूज़ नहीं करता है और उसको फॉर्म फिल करना है तो फिर क्या करेगा, उसके लिए फॉर्म फिल करने के लिए उसको क्या वो बोलेगा कि, कि तुम ही कर दो। तो आपके ही दोस्त के मोबाइल में से अगर फॉर्म फिल करना है, उसकी ईमेल आईडी से फॉर्म फिल करना है, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, आ, ये जो लिमिट टू वन रिस्पॉन्स वाला ऑप्शन है उसको हटाना पड़ेगा, यानी कि आप उसको ऑफ कर देंगे। ओके, इस तरीके से आपको करना है। ओके, और उसके बाद देखिए प्रेजेंटेशन का बात आते हैं। अगर आप एक ही, आप चाहते हैं कि एक ईमेल आईडी से एक ही फॉर्म फिल हो तो फिर आप वो ऑप्शन ऑन कर सकते हो। ओके, अदरवाइज आप ऑफ ही रखिएगा। देखो मैंने तो ऑफ ही रखा है। ओके, उसके बाद प्रेजेंटेशन की बात करते हैं तो प्रेजेंटेशन में देखिए शो प्रोग्रेस बार, अगर आप प्रोग्रेस बार को शो करना चाहते हैं तो फिर आप ऑन कर दीजिएगा, अदरवाइज ऑफ कर दे। सो प्रोग्रेस बार जो है ना, मतलब आ, कितना प्रोग्रेस हुआ वो आपको बताएगा, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है Data Collection के टाइम पे। ओके, फिर सफल क्वेश्चन ऑर्डर, मतलब कि ऑर्डर में आपका जो क्वेश्चन है वो ऊपर नीचे हो जाए। ओके, ऑटो जैसे कि हम किसी का टेस्ट लेते हैं तो हम ये चाहते हैं ना कि भाई एक ही सीक्वेंस में अगर फॉर्म में क्वेश्चन रहेंगे तो दो तीन लोग साथ में बैठकर मतलब क्वेश्चन के आंसर देते होंगे तो उनको पता चल जाएगा ना, एक का एक को पता चल जाएगा कि हाँ इसका उत्तर ये है, ये सब जो फिक्स उत्तर वाले क्वेश्चन होते हैं। तो टेस्ट वगैरह में ये आपको सफल वाला जो ऑप्शन है उसको आपको ऑन करना होता है। यहाँ पर आपको ऑन करने की ज़रूरत नहीं, यहाँ पर क्योंकि आप आपकी जो क्वेश्चन ऊपर नीचे हो जाएंगे, ओके, इधर उधर हो जाएंगे, तो फिर आप डेटा कलेक्ट करने बैठोगे तब आपको मतलब स्कोरिंग के वक्त आपको क्या हो जाएगा, दिक्कतें आ जाएगी। इसलिए आपको ये नहीं करना है। मैंने जिस तरीके से सेटिंग किया है उसी तरीके का सेटिंग आप लोगों को रखना है। ये वन रिस्पॉन्स वाला ऑप्शन आप ऑन कर सकते हो। ओके, मैंने अभी इसलिए नहीं किया था क्योंकि आ, मैंने वर्किंग वुमेन पे Google Form फिल करवाया था, तो वहाँ पर बहुत सारी महिलाएं जो थर्टी फाइव ईयर्स से ऊपर थी, जिनके पास मोबाइल भी नहीं था, तो उस टाइम वो लोग फॉर्म फिल कर सके इसलिए ऑप्शन रखा था। ओके, अदरवाइज़ आप वन रिस्पॉन्स भी कर सकते हो। ओके, तो मैं यहाँ पर वन रिस्पॉन्स वाला कर देती हूँ। ओके, चलिए, अगर वन रिस्पॉन्स वाला नहीं करते तो नीचे की ओर आपको बहुत सारे भरना पड़ेगा, जैसे जैसे कि, और हाँ यहाँ पर आपको कंफर्मेशन मैसेज है, तो आपको ये, आप ये चाहते हो कि जैसे जिसने फॉर्म फिल कर दिया तो उनको पता चल जाए कि उनका फॉर्म फिल हो चुका है, तो उसके लिए कंफर्मेशन मैसेज भी आप डाल सकते हो। देखो मैंने डाला हुआ है your response has been recorded, यानी कि आपका रिस्पॉन्स जो है वो रिकॉर्ड के अंदर ले लिया गया है। ओके, उसके बाद देखो show link to submit another response, मतलब कि ये जो लिंक है वो क्या दूसरे लोग भी उसको देख सकते हैं, उसको आ, मतलब क्लिक कर सकते हैं, जो हमने यहाँ पर लिमिट नहीं रखी ना, इसलिए अगर मैं लिमिट रख रही हूँ तो ये वाला देखो, ये नीचे वाला show link submit another option वाला, ये आपको कलर में टिक दिख रहा है ना, वो ऑटोमेटिकली चला जाएगा। मतलब कोई एक ही बार आप रिस्पॉन्स कर पाओगे। देखो चला गया। ओके, व्यू रिजल्ट समरी, अगर आप रिजल्ट की समरी देखना चाहते हैं, ओके, तो भी यहाँ पर देख सकते हो। ओके, मतलब ये जो रिजल्ट की समरी है ना वो सारे लोग देखना चाहते हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि सारे लोग देखें, वैसे ही हम रिसर्च करते हैं तो फिर हम Ph.D या Research Paper लिखते हैं, डेटा कलेक्ट करते हैं। हमने पहले भी डिस्क्रिप्शन के अंदर बता दिया है कि आपकी जो भी इंफॉर्मेशन है वो गोपनीय रखी जाएगी, है ना। और फिर जाके आप यहाँ पर ऑन टिक कर लेते हैं तो मतलब कोई मतलब नहीं रहता, क्योंकि वो तो सारी डिटेल सब लोग देख पाएंगे, इसीलिए इसको ऑफ ही रखना है, ऑन बिल्कुल भी नहीं करना है। Okay, disable auto save to save for all respondent. Okay, तो यहाँ पर भी आपको रिस्ट्रिक्शन जो है उसके अंदर भी आपको ऑफ रखना है। ओके, अब आ जाता है डिफ़ॉल्ट के अंदर, तो देखो फॉर्म डिफ़ॉल्ट लिखा हुआ है, तो रिस्पॉन्डर, रिस्पॉन्डर इंपोर्ट कर देना है आपको। क्वेश्चन डिफ़ॉल्ट के अंदर आपको क्या करना है, make question required by default, मतलब क्वेश्चन का आंसर कंपलसरी देना ही देना है, ये उसका ऑप्शन है। ओके, तो यहाँ पर आपको ऑन कर देना, because हम चाहते हैं कंपलसरी उस क्वेश्चन का आंसर जो भी रिस्पॉन्स है वो दे। ओके, is is clear. तो ये पूरा आपका सेटिंग बन गया Google Form के अंदर। इस तरीके से ही आपको पूरा का पूरा क्या करना है और, अ, सेटिंग लगाना है जिस तरीके से मैंने लगाया है। ओके, ये प्रॉपरली परफेक्ट आपका क्या है, अ, सेटिंग है। उसके बाद आपको क्या करना है, अब आ जाते हैं, उसके बाद आपको करना है कि आपको मतलब सेंड करना है, तो कैसे सेंड करोगे। ओके, अभी ये आपका सब कुछ बन के आ गए, तो हम सेंड वाला ऑप्शन है उसमें जाएंगे। यहाँ पर देखो आप बाय ईमेल देना चाहते हैं, ईमेल के द्वारा देना चाहते हैं, तो फिर आपको सबके ईमेल आईडी डालनी पड़ेगी। अगर आप चाहते हैं कि आप यूआरएल डाल दो, मतलब कि लिंक भेज दो सबको, तो उस तरीके से भी आप कर सकते हो। तो यहाँ पर देखो शॉर्टन यूआरएल भी कर सकते हो, शॉर्ट में जो लिंक बहुत बड़ी बनती है ना तो उसको शॉर्ट भी कर सकते हो। अगर शॉर्ट करना है तो आपको शॉर्टन यूआरएल पर क्लिक करना है ताकि वो एकदम से छोटी सी बन जाएगी। देखो अब इसको मैं शॉर्टन यूआरएल को देखो अनटिक करूँगी तो लंबी बन गई है ना। तो हम क्या करेंगे, शॉर्टन यूआरएल पर क्लिक करेंगे ताकि हमारी जो Google Form की लिंक है वो छोटी सी हो जाए। और फिर आपको क्या करना है, यहाँ से कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आप जहाँ भी मर्जी चाहो वहाँ पर सेंड कर सकते हो, कोई ग्रुप में कर सकते हो, अपने दोस्तों को कर सकते हो, सभी को कर सकते हो। Is is clear. अब आ जाते हैं कि कैसे अपने ये Google Form से डेटा, तो मैम आपने बता दिया कि कैसे कलेक्ट करना है, क्वेश्चन आए कैसे बनाना, ये तो आपने सिखा दिया, लेकिन अब उसको चेक कैसे करना है मुझे, तो मैं आपको अपना जो Google Form है उसको ही खोल के यहाँ पर दिखाती हूँ। देखिए यहाँ पर मेरी एक ओके मैंने जो, जो रिसर्च एक बार किया था उसी का मैं यहाँ पर आपको खोल के देती हूँ। तो देखो बीएड के जो भी, अ, स्टूडेंट है उसके लिए यहाँ पर मैंने इसको मैं क्लिक करती हूँ। ओके, जस्ट वेट, अगर मान लीजिए कि नहीं भी खुल रहा है ना, तो फिर आपको क्या करना है, इसको पहले पूरी Google Form को हटा लो। क्या करना है, Google Form को हटा लो, ये भले ही रहा। ओके, मैं यहाँ से दोबारा से उसको खोल रही हूँ। ओके, मैं यहाँ पर जा रही हूँ। फिर मैंने आपको बताया था गो टू फॉर्म में जाना है। ओके, अब देखो कभी कभी क्या होगा पता है, देखो ये तो मेरा डेस्कटॉप साइट था इसलिए ओपन हो गया। अब देखो यहाँ पर मैं एक और बात पहले बता देती हूँ, फिर बाद में आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर देखो Google Form पे मैं जा रही हूँ। ओके, मैंने यहाँ पर मैं मोबाइल में खोल रही हूँ, लैपटॉप कंप्यूटर में नहीं खोल रही हूँ। तो देखो मैं पहले ना मेरी डेस्कटॉप साइट भी नहीं है, तो मैंने यहाँ पर गो टू फॉर्म किया, तो अब क्या आ रहा है देखिए। ओके, अब आप आप तो टेंशन में आ जाएगा, अरे मेरा Google Form कहाँ गया, मैंने तो बनाया था अच्छे से, इतनी सारी मेहनत की थी, मुझे तो दिख नहीं रहा है। अरे don't worry, ये आपका नया फॉर्म खुल के आया है तो आपको चिंता नहीं करनी है। आपको राइट साइड पे ऊपर की ओर देखनी है, जो थ्री डॉट है ना उसी पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको दिख रहेगा एक बॉक्स है और जो स्क्वायर जैसा दिख रहा है ना उसके आगे लिखा है डेस्कटॉप साइट, तो वहाँ पर आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। बस सिंपल सी बात है। वहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके जितने भी आपने अभी तक Google Form बनाए हैं वो सारे खुल के आ जाएंगे, टेंशन नहीं लेनी है। ओके, ऐसा मेरे साथ पहले हुआ था, मैं पहली बार बना रही थी तो मैं टेंशन में आ गई, अरे ये क्या हुआ, मैंने इतनी मेहनत की थी, मेरा Google Form कहाँ आ गया। लेकिन Google Form आपका सेव है, don't worry, ये डिलीट नहीं होता है चाहे कितने भी साल से बनाए हो। ओके, अब हम यहाँ पर एक ले लेते हैं, बीएड के जो स्टूडेंट हैं उनकी इमोशनल मेच्योरिटी मैंने चेक करने के लिए क्वेश्चन आयर बनाई थी, उसी क्वेश्चन आयर को यहाँ पर मैं ऑन कर रही हूँ। ओके, तो ये देखो पूरी क्वेश्चन आयर है मेरी, ये सेक्शन वाइज मैंने यहाँ पर दिया हुआ था। ओके चलिए, तो ये तो हमारा Google Form बनके तैयार हो गया है। ये देखो पूरा Google Form ही है। ओके, तो इसको हम नहीं देखेंगे, हमें जो देखना है उसी को यहाँ पर बात करेंगे। तो थोड़ा सा रुकिए, इसको थोड़ा सा प्रोसेस होने देंगे। ओके, अभी हमने नीचे चले गए तो फिर यहाँ पर थोड़ी सा चले यहाँ पर आ जाते, देखिए ये खुल गया। ओके, अब आ जाते हैं यहाँ पर, देखो मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन भी लिखा हुआ है, फिर यहाँ पर भी मैंने बताया हुआ है। तो यहाँ पर इस तरीके से आप बना सकते हो पूरा Google Form. अरे यार ये क्या हो रहा है, रुक जाइए अभी, इसको रिफ्रेश कहाँ करना था। ओके चलिए, यहाँ पर देखो रिस्पॉन्स मुझे दिए मिले हैं दो सौ सतहत्तर, मतलब two hundred seventy seven response मिले हैं। तो थोड़ा सा रुकेंगे हम, यहाँ पर प्रोसेस हो रहा है इसलिए। देखिए ये पूरा यहाँ पर रिस्पॉन्स मुझे मिल रहा है। ओ जस्ट वेट करेंगे, इसको कम्प्लीटली ओपन होने देंगे, उसके बाद हाँ थोड़ी देर लगेगी। अगर मतलब मेरे, क्योंकि मेरे Google Form में आप देख सकते हैं कितने सारे Google Form थे, इसलिए थोड़ा सा लोडिंग हो रहा है, तो don't worry. यहाँ पर हम देखिए अब ये रिस्पॉन्स के अंदर आपको सारे जितने देखिए समरी भी दिख रही है, क्वेश्चन भी दिखेंगे, इंडिविजुअल भी आपको दिखेंगे। देखिए ये समरी में मैंने आपको बताया था, देखो ये पाई चार्ट भी आपको दिख रहा है है ना, जेंडर एरिया देखो क्वेश्चन वाइज आपको दिख रहा है है ना, और ये देखो बार ग्राफ भी आपको दिख रहा है। इस तरीके से आपको ये क्या है समरी भी देखने को मिलेगी। ओके चलो ओके, अब आ जाते हैं क्वेश्चन पे। थोड़ा सा रुक जाइए because ये थोड़ा सा लो, लोडिंग हो रहा है, थोड़ा सा वेट करेंगे। ओके चलो क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो देखो क्वेश्चन पे आए तो किन किन ने क्वेश्चन दिए हैं, कितने रिस्पॉन्स दिए हैं, ये आपको देखने को मिलेंगे, है ना, रिस्पॉन्स देखने को मिलेंगे नेम के बेस पे। और उसके बाद हम आ जाते हैं सेटिंग पे। तो जो सेटिंग मैंने आपको बताया था उसी तरीका यहाँ पर सेटिंग है। अब आप बोलोगे कि मैम हमें तो चाहिए आ, वो सीट चाहिए, कैसे हम सीट को आ, मतलब ऑन कर सकेंगे, एक्सेल सीट के अंदर ही खुलेगा आपका। ओके तो यहाँ पर हम रिस्पॉन्स के अंदर जाएंगे, वहाँ पर आप देख पा रहे हो, यहाँ पर देखो व्यू इन सीट्स है ना, तो उस पर देखो। और हाँ, जैसे ही आप डेटा कलेक्ट आपको आप मान लीजिए आप हंड्रेड लोगों का ही डेटा कलेक्ट करना चाहते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा ही करिएगा, because क्या है अगर आप पैरामीट्रिक टेस्ट लगाना चाहते हैं तो आपको दोनों मतलब मेल फीमेल ले, ले रहे हैं तो मेल भी पचास होनी चाहिए, फीमेल भी पचास होनी चाहिए। ओके तो उसके लिए अगर आपको ज़्यादा डेटा मिल भी जाता है तो don't worry, आप डेढ़ सौ का सैंपल ले लेते हैं, उनमें से पचास पचास को रैंडमली ले लीजिए, पचास मेल ले लीजिए, पचास फीमेल ले लीजिए, तो ऐसे भी कर सकते हो। ओके अदरवाइज़ आप पर्सनली जिनको भेज रहे हैं तो पचास पचास का जैसे लिख रहे ले रहे हो। ओके तो इस तरीके से समान रूप से करना, पैरामीट्रिक टेस्ट अगर यूज़ कर रहे हो तो। ओके अब मान लीजिए आपको पता चल गया कि आपका Data Collection हो चुका है, अब आपको ज़्यादा डेटा की ज़रूरत नहीं है, तो आपको यहाँ पर देखिए not accepting response मैंने किया हुआ है, तो उसको आपको क्या करना है, आ, देखो ये एक्सेप्टिंग रिस्पॉन्स बता रहा है, मतलब मैं रिस्पॉन्स अभी ले रही हूँ ले रही हूँ, अब मुझे नहीं चाहिए आगे के डेटा, तो मैं इसको क्या कर दूँगी, ऑफ कर दूँगी। जैसे मैं यहाँ पर ऑफ करूँगी तो रेड लाइट से आपको दिख रहेगा, मतलब कि अब आपको आपका फॉर्म कोई भी फिल नहीं कर सकेगा। अब ये फॉर्म जो है वो बंद हो गया। ओके अब चाहे कितनी बार क्लिक कर ले कोई भी, लेकिन वो फॉर्म फिल नहीं कर पाएगा। अब आते हैं व्यू इन सीट्स के अंदर आते हैं, तो देखिए यहाँ पर मैं इसको क्लिक करूँगी। अब जैसे क्लिक करूँगी तो यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, आपको ईमेल आईडी आपको दिख रही है। ओके तो हम यहाँ पर इसको क्या करेंगे, ऑन करेंगे।
अब ये जो सीट है ना वो आपकी देखो गूगल से, गूगल आपको एक्सेल, एक्सेल में ये खुल गई। एक्सेल सीट आपके अंदर जो सॉफ्टवेयर होता है वो आपके अंदर होना चाहिए, ओके। तो ये देखिए पूरी की पूरी सीट आपकी वहाँ पर खुल के आ गई है, ओके। अब इसको मैं ना देखो, इसको मैं क्या करूँगी, इसको मुझे कॉपी करना है, ओके, या फिर मुझे उसको सेंड करना है तो मैं यहाँ से कर सकती हूँ, डाउनलोड भी कर सकती हूँ। मैं ओपन विथ कर रही हूँ, ओपन विथ मैं किसमें ओपन करूँगी, तो मान लीजिए कि मुझे गूगल में ओपन करना है तो भी कर सकूँगी, या फिर आप किसी में भी ओपन कर सकती हो, यहाँ पर जो भी आपके मोबाइल के अंदर ऑप्शन होंगे उसके हिसाब से, ओके। अब ये जो सीट है ना, नीचे आपको यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर सर्कल सॉरी स्क्वायर के अंदर, बॉक्स के अंदर, उसी पर क्लिक करिए। अब क्लिक करोगे तो गूगल सीट इंस्टॉल करनी पड़ेगी और उसके बाद आप वहाँ पर ऑन कर पाओगे। अभी मैं आप लोगों को फ़िलहाल एक्सेल सीट के अंदर ओपन करने का ऑप्शन दे रही हूँ। देखो यहाँ पर, ओके, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको ऑन करने की कोशिश करेंगे। जस्ट वेट, ओके, मैं दोबारा से इसको ऑन कर रही हूँ। ओके, पहला ही टाइटल जो है उस पर मैं अगर क्लिक कर रही हूँ, वेट, ये हो रहा है कि नहीं, ओ गॉड, कहाँ गया हमारा, wait, just wait, okay okay just wait, हम इसको थोड़ा सा डाउनलोड कर लेते हैं गूगल सीट को। ओके, ये देखिए, ये आपकी ना सीट मतलब ओपन हो गई है। अब आप इस सीट को कहीं पर भी एक्सप्लोर भी कर सकते हो कि एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। देखो शेयर एंड एक्सपोर्ट मैंने लिख दिया, तो मैं यहाँ से एक्सपोर्ट भी कर सकती हूँ, इसकी प्रिंट भी निकाल सकती हूँ, इसको सेव भी कर सकती हूँ, कॉपी भी लिंक कर सकती हूँ इसके बेस पे, ओके। और शेयर भी करना चाहो तो भी आप जितने भी पीपल को शेयर करना चाहो उनको कर भी सकते हो, ओके। लेकिन हमें शेयर करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसको, इसी को हम क्या करेंगे, देखो यहाँ से अगर आप चाहते हो कैसे आपको डेटा को कलेक्ट करना है, तो देखो यहाँ पर आपको ऑप्शन जो भी है आपका क्वेश्चन है ना, उसी के अकॉर्डिंग अब आपको यहाँ पर देखिए क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आंसर देखने को मिल रहा है। अब आपको यहाँ पर करना क्या है कि जब आप कंप्यूटर के अंदर इसको खोलते हो तो इसको आपको नंबर देना है। जैसे कि यहाँ पर मैंने कभी कभी लिखा है कि आर एक गुजराती में लिखा है तो कभी कभी का मतलब मान लीजिए कि भाई क्वेश्चन आर के अंदर फोर्थ नंबर है तो मैं इसको पूरी की पूरी लिंक को क्लिक करूँगी और फिर मैं यहाँ पर क्या करूँगी कंट्रोल प्लस एच जो है वो आपको देना होता है। मैं आपको ये ना एक काम करिए, इस डेटा को कैसे आपको डेटा के लिए कंप्लीट करना है उसको मैं ना आपको एनालिसिस वाले में आपको बता दूंगी। अभी फ़िलहाल आप यही रखिए कि आपको जो भी डेटा है उसको कलेक्ट कैसे करना है और कलेक्ट करने के बाद क्या करना है, ये कलेक्ट करना मैंने आप लोगों को सिखा दिया। उसके बाद आपको क्या करना है वो मैं आप लोगों को लैपटॉप में सिखा दूंगी। मतलब जब हम डेटा का एनालिसिस करेंगे ना एक्सेल के अंदर तो उसके अंदर मैं आपको बता दूंगी, बिकॉज़ वहाँ पर भी ज़रूरत पड़ेगी, वहाँ पर मैं दोबारा से उसको समझाने बैठूंगी तो मतलब बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। ओके, तो उसी के अंदर हम इस पार्ट को रख देंगे। तो फिलहाल अभी तक यहाँ ही रखिए कि आपको Google Form कैसे बनाना है। ओके, और इस तरीके से आपको सीट देखने को मिलेगी। अब इस सीट के बाद आपको क्या करना है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अगर पॉसिबल होगा तो मैं संडे तक आपको बता दूंगी कि किस तरीके से करना है। ओके, सो डोंट वरी, यहाँ तक Google Form बनाइए, डेटा को कलेक्ट करिए। चलिए बाय बाय, टेक केयर यू. और आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर ज़रूर से कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको इस वीडियो से कितनी इन्फॉर्मेशन मिली है और आपको वीडियो कैसा लगा। ओके, चलिए बाय बाय, टेक केयर यू सबको, जय श्री कृष्णा।